Hello everyone, welcome to our YouTube channel Vocab Tricks by Ashish Shivhare. आज के वीडियो में हम preposition का प्रैक्टिस सेट नंबर एट लेकर आए हैं। इसके पहले सात वीडियोस ऑलरेडी हमने अपलोड कर दिए हैं। यदि आपने वो नहीं देखे हैं तो ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि यदि आप M P S I का एग्ज़ाम देना चाहते हैं, MPTET का देना चाहते हैं, UPTET है या कोई भी स्टेट लेवल का एग्ज़ाम आप देना चाहते हैं तो आप देखेंगे अक्सर उसमें थर्टी मार्क्स की इंग्लिश आती है और इन थर्टी मार्क्स में से तीन से पाँच मार्क्स तो केवल preposition के होते हैं। तो मैं बहुत सारे क्वेश्चंस preposition पर तैयार कर रहा हूँ। ऑलरेडी हमने बहुत सारे क्वेश्चंस अपलोड कर दिए हैं, उसकी पूरी प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी। आप उनको देखिए, गौर कीजिए कौन कौन से फ्रेजेस आ रहे हैं, किस तरह के क्वेश्चंस रिपीट हो रहे हैं, कौन कौन से कॉन्सेप्ट रिपीट हो रहे हैं। इससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी। आपको कोई ऑनलाइन कोर्स नहीं खरीदने की आवश्यकता है, आपको कोई भी टेस्ट सीरीज़ लेने की आवश्यकता नहीं है, कोई ऐप आपको डाउनलोड नहीं करना है। आपको जो है सब इसी चैनल में मिल जाएगा, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। बस आपको इतना करना है कि इस चैनल को और इस चैनल के वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए, सबको फ़ायदा पहुंचाइए, मुझे भी फ़ायदा पहुंचाइए। ठीक है, तो चलिए हम आज का वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ पर आपके सामने क्वेश्चन आ जाएगा। हर क्वेश्चन को हम केवल कुछ ही सेकंड्स देंगे। Okay, so let us begin without wasting time. पहला क्वेश्चन है, While the firm was blank the process of fitting the machinery, the entire plant was shut down. Into, in, on, on to. And the correct answer is in. In the process. एक ईडियम होता है, एक फ्रेज होता है इन the process. जब कोई भी चीज़ जारी है, काम चल रहा है, तो हम बोलते हैं in the process. Question number two है, the files are blank the alphabetical order, so don't meddle blank them. Options हैं into, around, from, in, by, through, in, with. And the correct answer is in with. देखो इसमें क्या बोल रहे हैं कि फाइल्स जो हैं किस में हैं, अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में, यानी ए टू जेड के क्रम में हैं। और दूसरा आप देखेंगे मेडल लिखा हुआ है। मेडल विथ एक इडियोमेटिक वर्ब है, एक फ्रेजल वर्ब है जिसका मीनिंग होता है छेड़छाड़ करना। वैसी वाली छेड़छाड़ नहीं करना, वो तो मलेस्ट कहलाता है किसी महिला से छेड़छाड़ी को। जैसे कोई मान लो बिजली के तारों से छेड़छाड़ कर रहा है, कुछ सामान वगैरह रखा हुआ उसको है ना अस्त व्यस्त कर रहा है, तो उसको हम बोलते हैं मेडल विथ, यानी छेड़छाड़ करना, अस्त व्यस्त करना। क्वेश्चन नंबर थ्री है, a good way blank combat the annual floods blank Bihar is to build houses blank an elevation. इसमें देखो तीन तीन ब्लैंक्स हैं। ऑप्शंस हैं at, into, on, to, in, at, on, for, through, for, of, for.
And the correct answer is to, in, at. देखो हमने क्या सीखा अब तक, हमने कई बार ये सीखा है कि अगर ब्लैंक के बाद कोई वर्ब दी है फर्स्ट फॉर्म की तो उसको टू से जोड़ेंगे। तो यहाँ देखो कॉम्बैट दिया हुआ, कॉम्बैट क्या होता है? लड़ना, युद्ध करना, तो टू कॉम्बैट। अब बिहार क्या एक राज्य है, बड़ा एक राज्य है का नाम है, तो इन आएगा, बड़े स्थान में इन आता है तो इन बिहार। और houses at an elevation, elevation क्या होता है? हाइट, एक हाइट पर बनाना होगा मकानों को अगर आपको बाढ़ से लड़ना है। क्वेश्चन नंबर फोर है, a green house is used blank rearing plants blank controlled conditions. तो for under, in over, into for, for at. And the correct answer is for under. देखो यहाँ ब्लैंक के बाद रियरिंग लिखा है, रियरिंग I N G लगा हुआ है, तो जब भी I N G form मिलेगा तो हम वहाँ क्या यूज़ कर सकते हैं? फॉर यूज़ कर सकते हैं उद्देश्य बताने के लिए। और फिर देखो अंडर है, अंडर कंट्रोल्ड कंडीशंस यानी के अधीन, अंडर का मीनिंग क्या हो गया यहाँ पर? के अधीन। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। He was standing blank the door and listening attentively, against, between, back of, besides. And the correct answer is against. देखो अगेंस्ट का एक मतलब तो होता है के खिलाफ, और अगेंस्ट का हम एक और यूज़ करते हैं कि जब कोई भी व्यक्ति या वस्तु किसी दूसरी वस्तु से टिकी हो, है ना, उस पर टिकी हो, तब हम अगेंस्ट का यूज़ कर सकते हैं। जैसे किसी ने साइकिल को दीवार से टिका के खड़ा किया है तो हम क्या यूज़ करते हैं वहाँ पर? Against the wall. इसी तरह कोई व्यक्ति अगर हमारी बात को छिप कर सुन रहा है तो कैसे सुनेगा? दरवाजे पर टिक जाएगा, कान लगा लेगा वो, तो against the door. Okay, question number six, sweep the bread crumbs blank the table, under, off, from, across. And the correct answer is off, O double F. देखो स्वीप ऑफ एक फ्रेजल वर्ब होती है जिसका मीनिंग होता है झाड़ के अलग कर देना, जो भी छोटा मोटा कचरा है उसको झाड़ के ब्रश करके अलग कर देना, क्योंकि ऑफ में क्या सेंस आता है? सेपरेशन का, अलगाव का, है ना, तो इसलिए sweep off, off the table यानी जो टेबल पर ब्रेड के टुकड़े गिर गए हैं, क्रम्स गिर गए हैं, उनको झाड़ दो, अलग कर दो। Question number seven, the pharmacy is blank the street blank the post office, across, beside, along, besides, against, by, between, near. And the correct answer is across, beside. देखो अक्रॉस the street क्या होगा? स्ट्रीट के पार, यानी जो भी गली है उसके दूसरी तरफ, और कहाँ पर? बिसाइड the post office यानी पोस्ट ऑफिस के बगल में। Question number eight, Macbeth is written blank Shakespeare, you will find more blank his plays blank the library. तो तीन ब्लैंक्स हैं इसमें, over, about, at, for, in, at, against, on, in, by, off, in. And the correct answer is by, off, in.
और देखिए जब भी दो या तीन ब्लैंक्स आपको देते हैं तो मैंने आपको कई बार बताया इस ट्रिक को कि आप देखो कि आपको कौन सा पक्का बन रहा है, किस पॉइंट पर आप श्योर हो। जैसे यहाँ देखो लिखा हुआ है Macbeth is written by Shakespeare. हम एजेंट या डूअर में क्या यूज़ करते, बाय का उपयोग करते ना। जैसे राम किल्ड रावण, तो Ravan was killed by Ram. तो यहाँ पर जो मैकबेथ है किसके द्वारा लिखा हुआ है, शेक्सपियर के द्वारा, तो हमें बाय तो मिल गया, बाकी क्या आप चेक कर लो, you will find more of his plays, ठीक है। और कहाँ पर, इन the library. तो कोई भी एक ऑप्शन देखो जहाँ पर आप बिल्कुल श्योर हो। Question number nine, let's be straight blank each other. तो for, against, with, at, and the correct answer is with. देखो स्ट्रेट विथ का मीनिंग होता है ऑनेस्ट विथ, किसी के साथ ईमानदार रहना। वैसे स्ट्रेट का अर्थ होता है सीधा, तो अगर आप किसी से बिल्कुल सीधी बात करते हो, घुमा फिरा के बात नहीं करते, जो है वो सीधा है बिल्कुल, मतलब ईमानदार है, तो स्ट्रेट विथ का मतलब होता है ऑनेस्ट विथ। ये कह रहा है चलो हम एक दूसरे के प्रति ईमानदार बने। Question number ten, he was blank prison blank two years, at for, in over, in for, in to since, and the correct answer is in for. क्योंकि देखो इन प्रिजन यानी जेल में, और फॉर टू ईयर्स, फॉर क्या बताता, ड्यूरेशन, अवधि, दो वर्ष के लिए या दो वर्ष तक। Question number eleven, it is polite to greet your colleagues first thing blank the morning, in, before, on, by. कितना इजी है देखो, इन the morning, क्योंकि मॉर्निंग एक फैला हुआ समय है, तो फैले हुए स्थान या समय में हम इनका यूज़ करते हैं। Question number twelve, he sent her a lovely bouquet blank red roses which she threw blank the floor. तो in, to, on, for, off to, off, on, and the correct answer is off on. भाई देखो बुके किस चीज़ का, लाल गुलाबों का, तो ऑफ रेड रोजेज, वो कहाँ फेंका, on the floor, surface to surface contact, ठीक है। वैसे कुछ लोग टू में भी कंफ्यूज हो सकते हैं कि भाई थ्रो टू the floor क्यों नहीं होगा। देखो थ्रो टू the floor एक इडियोमेटिक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है जब कोई मंच पर अपना डिस्कशन शुरू कर देता है, एक टॉपिक शुरू कर देता है, उसको हम बोलते हैं। Okay, question number thirteen, everybody blank sixteen blank this town is earning money blank a regular basis, and options हैं at, along, through, under, on, from, over, in, on, by, in, at, and the correct answer is over, in, on. भाई देखिए क्या कह रहा है, एवरीबडी ओवर सिक्सटीन यानी हर कोई जो सोलह वर्ष से ज़्यादा का है, इन this town, इस टाउन में, तो टाउन में इन लगेगा, ठीक है। और क्या है, is earning money blank a regular, तो ऑन अ रेगुलर बेसिस यानी एक नियमित बेसिस पर उसकी कमाई हो रही है।
Question number fourteen, my sister has decided to blank with me. तो move to, move in, move from, move at. And the correct answer is move in. देखो मूव इन विथ समबडी का मतलब होता है किसी के साथ किसी के घर में रहने के लिए आ जाना, उसे हम कहते हैं मूव इन। इन मतलब अंदर। Fifteen, the dog may bite you if you try to take blank the bone it is chewing. On, away, off, over. And the correct answer is away. देखो टेक अवे का मतलब क्या होता है? छीन लेना, उस किसी व्यक्ति से कोई चीज़ दूर ले जाना। तो वो कुत्ता आपको शायद काट दे यदि आपने उसकी हड्डी को छीनने की कोशिश की। Question number sixteen, I will use my cell phone when I am blank the bus, never while I am blank the car. तो to in, on in, out of, at in. And the correct answer is on in, on the bus, in the car. अब बहुत सारे विद्यार्थियों को ये बात खटकती है कि ये ऑन the bus और इन the car का क्या चक्कर है, हम इन the bus क्यों नहीं बोलते हैं, ये हम ऑन और इन का चयन कैसे करेंगे गाड़ियों की जब बात होगी। देखो कोई भी ऐसी गाड़ी जिसमें लोग थोड़ा सा अंदर जाके चल फिर सकते हैं उसमें ऑन का यूज़ होता है बड़ी गाड़ियों में। ओके भाई, कार में क्या होता है, कार में हम सीधे दरवाजे से घुसे, अपनी गर्दन घुसाई और वहीं के वहीं बैठ जाते हैं, उसमें चलते फिरते हुए नहीं जाते हैं। लेकिन ट्रेन हो गई, बस हो गया, बड़ा सा प्लेन हो गया, इनमें हम क्या करते हैं, थोड़ा अंदर जाते हैं, चलते हैं, अपनी सीट को ढूंढते हैं और फिर बैठते हैं। ऐसी गाड़ियों में ऑन का यूज़ होगा, ठीक है। और ऐसी गाड़ियां जिनके अंदर चलने फिरने की जगह नहीं है वहाँ पर हम इन का यूज़ करते हैं। ओके, ये मत सोचना ऑन the bus का मतलब हो जाएगा बस के ऊपर चढ़ के, नहीं, वो तो आप बोलोगे on the roof of the bus, ये अंतर है। ओके, चलिए question number seventeen, we waited blank the station blank fifteen minutes. In for, at for, in up to, off at. And the correct answer is at for. At the station, छोटे स्थान पर क्या आता है, एट। और फॉर फिफ्टीन मिनट्स, फॉर क्या बताता है, ड्यूरेशन, अवधि, तो कितनी देर तक, पंद्रह मिनट तक। Question number eighteen, the city blank Quito lies blank the equator. Of, near, in to, on, in, by, on. And the correct answer is of near. देखो the city of Quito, तो सिटी के नाम के पहले हमने ऑफ यूज़ कर लिया, जैसे जैसे हम बोलते हैं the city of Mumbai, the city of Delhi, और कहाँ पर है वो, near the equator. Question number nineteen, although the partners were blank they succeeded in paying our bill. तो in depth, in debt, indebted, in debt.
And the correct answer is in debt. देखो डेट जो होता है ना, D E B T, debt का मीनिंग होता है कर्ज, इसमें बी साइलेंट है, इसको डेप्ट नहीं बोलेंगे, this is debt. तो इन डेट का मीनिंग होता है कर्ज में, तो ये एक फ्रेज होता है। इन डेप्ट तो हो जाएगा गहराई में है वो। Okay, question number twenty, blank all the subjects blank the school curriculum, perhaps the most difficult subject is the study blank languages. तीन तीन ब्लैंक्स हैं इसमें भी। For, against, of, after, of, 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 in, of, under, in, of. And the correct answer is of, in, of. देखो ऑफ ऑल the subjects यानी सभी विषयों में से, अब किस में, इन the school curriculum, हमारा जो स्कूल का करिकुलम है यानी उसका जो पाठ्यक्रम है, perhaps the most difficult subject is the study of languages. किसकी स्टडी? लैंग्वेजेस की study. Question number twenty one, we have lived blank England blank nineteen eighty, at in for of in since between in. And the correct answer is in since. भाई इंग्लैंड क्या है? बड़ा शहर है, फैला हुआ शहर है, फैली हुई स्थान पर क्या आता है? इन, और निश्चित टाइम पर क्या आता है? सिंस। तो सिंस नाइनटीन एट्टी, ड्यूरेशन में फॉर, और जो सर्टेन एग्जैक्ट टाइम आ जाए उसमें since. Twenty two, I will see you blank ten minutes but please wait blank me if I am late. In for, for of, to in, at, by. And the correct answer is in for. देखो इन क्या बताता? ड्यूरेशन बताता। आप सोचो कि फॉर भी तो ड्यूरेशन बताता, भैया वो परफेक्ट टेंस में बताता है, बाकी टेंस में आपको क्या यूज़ करना? इन। तो I will see you in ten minutes, मैं आपसे दस मिनट में मिलूंगा, यानी दस मिनट के अंदर अंदर मैं आपसे मिलूंगा, but please wait for me if I am late. Question number twenty three, the boss went on a blank when he found him whiling away his time. And options are rampage against his assistant, tirade against his assistant, sojourn with his assistant, tirade with his assistant. And the correct answer is tirade against his assistant. देखो टायरेड का मतलब होता है a long and angry speech. जब कोई हम पर भड़का हुआ होता है, कोई मान लो टीचर है, प्रिंसिपल है, बॉस है, वो हम पर भड़का हुआ है, तो वो जो एंग्री स्पीच देते हैं ना उस समय पूरा एक प्रवचन देते हैं, उसको हम बोलते हैं टायरेड। तो एक इडियोमेटिक वर्ब होती है go on a tirade against somebody, यानी किसी को एक लंबी और गुस्से वाली स्पीच देना, उसको मतलब बहुत सुना देना, जम के सुना देना, उसको हम बोलते हैं tirade. Question number twenty four है, when their demands were not met the workers downed their tools and blank. तो walked away, walked off, walked on, walked out. And the correct answer is walked out. आपने कई बार टीवी में सुना होगा कि आज विपक्षी दल ने संसद से क्या किया, वॉकआउट कर दिया, मतलब वहाँ से निकल के बाहर, काम छोड़ के बाहर चले गए। तो वॉकआउट एक फ्रेज है। Twenty five, we are going blank a vacation blank the end of August. तो in of, off at, by until, on by. And the correct answer is on by. On a vacation छुट्टी पर, और कब तक भैया, by the end of August, यानी वो अगस्त के अंत तक चले जाएंगे। Question number twenty six, he blank his lost watch everywhere. तो searched into, searched of, searched by, searched for. And the correct answer is searched for, क्योंकि देखो लुक फॉर और सर्च फॉर दोनों का मतलब होता है किसी चीज़ को खोजना, ढूंढना। Question number twenty seven, most children remain dependent blank their parents while they are blank university. Options हैं on, at, off, into, from at, under at. And the correct answer is on at. भाई देखो डिपेंड हो चाहे डिपेंडेंट हो, दोनों में ऑन आता है। डिपेंड एक वर्ब की तरह यूज़ होता है, डिपेंडेंट एक एडजेक्टिव की तरह यूज़ होता है। जैसे I depend on you, I am dependent on you, तो दोनों में ऑन आता है। और वहाँ पर दूसरी जगह क्या है देखिए, at university. Question number twenty eight, after years blank chasing her dream she finally got a part blank a film. तो of, in, in from, from in, of in. And the correct answer is of in. भाई after years of chasing her dreams, ठीक है। और वहाँ देखो क्या लिखा, इन आ फिल्म, फिल्म के फिल्म में, उसके अंदर, तो in a film. Question number twenty nine, the council has some spare cash that it possesses blank spend blank public amenities. On, to, in, from, for, for, to on. देखो स्पेंड क्या है, वर्ब है, तो पहले टू लगेगा, तो to on, to spend on public amenities. चलिए आज के लास्ट क्वेश्चन है question number thirty, the meaning blank sentence often depends blank stress and intonation. Of on, in by, on upon, from on. And the correct answer is of on. अभी हमने देखा डिपेंड में क्या आता है, ऑन आता है, तो डिपेंड ऑन लिखा है, वहाँ पर है ऑफ। किसी भी सेंटेंस का मीनिंग, तो काकी के लिए ऑफ आ गया। तो I hope आपको ये सभी क्वेश्चन समझ में आए होंगे। यदि आपको कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेश्चन आप पूछना चाहते हैं तो कमेंट में जाकर आप पूछ सकते हैं। और हमारा एक नया चैनल है let's learn English, यदि आप Spoken English सीखना चाहते हैं आप बेसिक ग्रामर सीखना चाहते हैं, बिल्कुल शुरू से सीखना चाहते हैं, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Okay, so let us finish. See you soon. Keep sharing, keep supporting.